Hey guys welcome to SUCCESS DILIP मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी कैंडिडेट के लिए, सेल की तरफ से फिर से परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज आ चुकी है। SAIL steel authority of India limited India limited की जो डिवीजन है, IISCO बर्नपुर स्टील प्लांट से परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज निकाली गई है ओसीटी एंड एसीटीटी की रिक्रूटमेंट को लेकर, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। That is great opportunity. SAIL लगातार भर्तियां पे भर्तियां दे रही है। पहले राउरकेला स्टील प्लांट, फिर दुर्गापुर, फिर भिलाई स्टील प्लांट, फिर से निकल चुकी है आपकी IISCO स्टील प्लांट। अब बाकी है सिर्फ बी बी पी यानी sorry B S P Bokaro steel plant, जो कि बहुत बड़ी भर्ती लेकर आने वाली है बोकारो। चलेगा इस सबसे पहले मैं इसको बरनपुर स्टील प्लांट से वैकेंसीज निकाली गई है, इसकी फुल्ली डिटेल्स बताऊंगा। जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं पूरा ध्यान से देखना, ताकि आपकी कोई भी जो डाउट है वो मिस ना हो पाए। मैं step by step totally deeply wise notification को क्लियर करने वाला हूँ। स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, और वीडियोस को एक लाइक ज़रूर कर देना अगर आपका सेल में ड्रीम जॉब है तो। तो गाइस ये है Official Notification IISCO steel plant जो कि बरनपुर में स्थित है। ये आपका पश्चिम बर्धमान डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल में पड़ता है। Same guys Durgapur steel plant है ना, बस वही नज़दीक मान लो ये बरनपुर स्टील प्लांट है। दोनों अलग अलग जगह पे नहीं है, बल्कि पश्चिम बर्धमान में ये डिस्ट्रिक्ट पड़ता है और आपका दुर्गापुर में पड़ता है, अंतर यही है। ओके, तो यहाँ पे अलग अलग पोस्ट की वैकेंसीज निकाली गई है परमानेंट जॉब्स की। सबसे पहले पोस्ट हम डिस्कस करेंगे जो कि कुछ एग्जीक्यूटिव लेवल की पोस्टें हैं, जहाँ पर असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है। टोटल नंबर छः वैकेंसी है। इसमें सैलरी पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार मिलती है, जो कि वैकेंसी है assistant manager for boiler operation engineer में, जहां पर छः वैकेंसीज निकाली गई है। नेक्स्ट वैकेंसी मानी जाती है मैनेजर की वैकेंसी है, चार वैकेंसी, अस्सी हज़ार से लेकर दो लाख बीस हज़ार के बीच में सैलरी मिलती है। देख रहे हो यार, अगर सेल में मैनेजर लेवल पर आप पहुंचते हो तो कितनी हाई सैलरी आपको यहाँ पर दी जाती है। मैनेजर में देख सकते हैं मैकेनिकल की, केमिकल की, मेटलर्जी और क्रेमिक की रिक्रूटमेंट आउट की गई है। नेक्स्ट वैकेंसी आ जाती है सी में आपकी मेडिकल ऑफिसर, जो कि पाँच वैकेंसी है। यहाँ पर भी पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार सैलरी रहेगी। मेडिकल ऑफिसर्स की रिक्रूटमेंट आउट की गई है। अब आ जाते हैं कुछ कंसल्टेंट्स की वैकेंसी, टोटल दस पोस्ट है, अस्सी हज़ार से लेकर दो लाख बीस हज़ार, जहाँ पर क्रिटिकल केयर में रिक्रूटमेंट आउट की गई। इन स्टडी में आप देख सकते हैं ऑर्थोपेडिक, तो ये डॉक्टर से रिलेटेड वैकेंसी है। नेक्स्ट वैकेंसी आ जाती है नॉन एग्जीक्यूटिव। अब ध्यान देना स्टूडेंट्स, जितने भी आईटीआई और डिप्लोमा स्टूडेंट्स है, ये नॉन एग्जीक्यूटिव की वैकेंसीज है। ओसीटी यानी कि operator cum technician trainee, total vacancy यहाँ पर 73 निकाली गई है, जिसमें से मैकेनिकल की वैकेंसी 20 है, मेटलर्जी की वैकेंसी 14 है, इलेक्ट्रिकल के लिए 20 है, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 5 है, केमिकल के लिए 5 है, सिविल के लिए भी 5 है और क्रेमिक के लिए टोटल 4 वैकेंसीज है। अलग अलग कैटेगरी वाइज आप देख लेना किसकी किसके कैटेगरी वाली के लिए कितनी कितनी पोस्टें डिवाइड की गई है। बाकी ब्रांच वाइज मैं बता चुका हूँ कि नंबर ऑफ पोस्ट कितनी आउट की गई है गाइस। अब नेक्स्ट वैकेंसी निकल के आती है जो नॉन एग्जीक्यूटिव में category B attendant cum technician trainee, attendant cum technician trainee for ITI students के लिए इसमें टोटल 40 वैकेंसीज है, जहां पर फिटर की वैकेंसी 13 है, इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी 10 है, टर्नर की 5 है, वेल्डर की 2 है और हैवी व्हीकल ड्राइवर के लिए 10 वैकेंसीज है। ये कैटेगरी वाइज देख लेना। आईटीआई वालों 40 वैकेंसी आपकी है, ट्रेड में बता चुका हूँ किस ट्रेड में कितनी वैकेंसीज है, ओके। और मैं डिप्लोमा स्टूडेंट को भी बता चुका हूँ किस ब्रांच के लिए कितनी वैकेंसीज निकाली गई है। होपफुली पोस्ट से रिलेटेड कंफ्यूजन दूर हो चुका होगा, फिर भी कहीं पर भी डाउट है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। एक सी वैकेंसीज है operator cum technician boiler operations में, टोटल 13 वैकेंसीज है। इसमें सैलरी छब्बीस हज़ार से लेकर अड़तीस हज़ार नौ सौ बीस मिलती है। और attendant cum technician boiler operation S one grade में है 7 वैकेंसी, इसमें पच्चीस हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार तक सैलरी मिलती है। देखिए इसमें टोटल 13 वैकेंसीज है बॉयलर ऑपरेशंस में, operator cum technician, attendant cum technician में इसमें टोटल 7 वैकेंसीज है। ओके, पोस्ट में समझा चुका हूँ। अब ध्यान देना मैं क्वालिफिकेशंस बता रहा हूँ। फॉर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए मैनेजर लेवल की एज है 30 साल, जिसमें बी बीटेक मांगी जाती है, mechanical, electrical, chemical, power plant में कर रखी है, अप्लाई कर सकते हैं। बॉयलर ऑपरेशन इंजीनियर की सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। मैनेजर मैकेनिकल हो गया, केमिकल हो गया, इसमें सेम आपकी जो मेटालर्जी आपकी बी बीटेक चाहिए और रिलेवेंट ब्रांच में आपका डिग्री होना चाहिए। नेक्स्ट है कंसल्टेंट्स क्रिटिकल केयर में, इसे पीजी या फिर डीएनबी आपने कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हैं। ये डॉक्टरेट लेवल की है, ये जरूर देख लेना। हम सीधा आते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव की पोस्टें पर। नॉन एग्जीक्यूटिव की जो पोस्टें आउट की गई है operator cum technician training for mechanical, metallurgy, electrical, तो ये सब में आपके पास थ्री ईयर की डिप्लोमा होना ज़रूरी है। यानी कि आईटीआई करके लेटरल एंट्री वाला अगर कोई डिप्लोमा किया हुआ है तो एलिजिबल नहीं है यहाँ पर अप्लाई करने के लिए, क्योंकि आपको थ्री ईयर की डिप्लोमा चाहिए चाहिए। और 50% मार्क्स है जो कि मिनिमम चाहिए चाहिए, एस टी एस सी है तो 40% चलेगा, बट 50% ऑल कैंडिडेट को चाहिए, अपना इतना ध्यान रखना। रिलेवेंट जो भी ब्रांचेज है आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। डिप्लोमा वालों की एज है 18 साल से लेकर 28 साल के स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बीच में वैकेंसीज है ऑपरेटर कम टेक्नीशियन जो boiler operation S three grade में वैकेंसीज है, उसके लिए 30 एज लिमिट है, जहां पर tenth pass with three year की डिप्लोमा चाहिए, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन या फिर केमिकल पावर प्लांट प्रोडक्शंस वाले अप्लाई कर सकते हैं। 50% चाहिए प्लस बॉयलर अटेंडेंट की सर्टिफिकेट चाहिए। अब नेक्स्ट वैकेंसी जो आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए निकाली गई, attendant cum technician training, electrician, fitter, turner, welder, इस सब के लिए जो भी एलिजिबल है, यहाँ पर भी एज लिमिट 18 से 28 साल है। आईटीआई एनसीवीटी पास आउट होना ज़रूरी है। यार यहाँ पर एससीवीटी का कहीं भी जिक्र नहीं किया गया है, सो प्लीज़ एनसीवीटी किए हो आप तो ही आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।
ओके गाइस, तो ये एक चीज़ ज़रूर देख लेना। उसके बाद जो आपका एक वैकेंसीज है हैवी व्हीकल ड्राइवर में, इसमें जितने भी मोटर व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस वाले हैं या फिर एक साल की जो आपकी क्वालिफिकेशंस एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगी गई है, ये चीज़ ज़रूर रखना, डीएल होना बहुत ज़रूरी है। इसमें टेंथ पास के बंदा अप्लाई कर सकता है। नेक्स्ट वैकेंसी जो अटेंडेंट कम टेक्नीशियन बॉयलर में थी, उसमें आईटीआई पास आउट होना चाहिए रिलेवेंट ट्रेड से आप अप्लाई कर सकते हैं। बॉयलर अटेंडेंट की सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। तो गाइज़ ये जितने भी डेटा मैंने क्वालिफिकेशन से सब कुछ बता दिया हूँ, फिर भी डाउट है आप कमेंट कर सकते हैं। मैं एज बता चुका हूँ, एज में रिलैक्सेशन सभी को मिलेगी, एस टी एस सी वालों को फाइव पॉइंट ओ बी सी वालों को थ्री इयर्स का। अगर सैलरी की मैं बात करूँ तो मैनेजर लेवल यानी कि एग्जीक्यूटिव की जो सैलरी है मैंने बता दिए थे यार। नॉन एग्जीक्यूटिव की सैलरी आप पे यहाँ ध्यान रखना, नॉन एग्जीक्यूटिव में जो बॉयलर की सैलरी ये भी मैं बता चुका हूँ। अब सबसे बड़ा जिज्ञासा होता है सर हम लोग का सैलरी कितना होता है। देखो आप लोग का क्या होता है कि दो साल की ट्रेनिंग पीरियड होती है, चाहे डिप्लोमा हो आईटीआई हो, क्योंकि आप ट्रेनिंग के बेस पे ज्वाइन करते हैं। तो जो आपकी पर मंथ सैलरी होगी, अगर मैं बात करूं डिप्लोमा वालों को, डिप्लोमा वालों की फर्स्ट ईयर में सोलह हज़ार एक सौ मिलेगी और सेकेंड ईयर में अठारह हज़ार तीन सौ मिलेगी। आईटीआई वालों को बारह हज़ार नौ सौ मिलेगी फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में आपको पंद्रह हज़ार मिलेगी। दो साल ट्रेनिंग के बाद आपको परमानेंट जॉब्स मिलेगी और परमानेंट जॉब्स मिलेगी सो प्लीज़ आपके पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर स्टार्टिंग सैलरीज वाली आपकी जॉब्स मिलने वाली है। गाइस मोड ऑफ सिलेक्शन देखना चाहते हैं, रिटन एग्जाम्स होता है, अलग अलग बेस पे रिटन एग्जाम्स होगा, ट्रेड टेस्ट होगा, उसी के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगी। कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड रखी गई है जो कि आप देख सकते हैं। पैरामीटर होता है कि मेल की हाइट होना चाहिए 155 सेंटीमीटर, फीमेल की 143 सेंटीमीटर, वेट 45 किलो और फीमेल की 35 किलो। देखो ये जो चीज़ें मैंने बताई है ना, ये सब चीज़ें, ये ये चीज़ नहीं है कि 155 सेंटीमीटर है तभी अप्लाई कर सकते हैं, एक सौ तिरपन भी है, चौवन भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें हाइट उतना मेजर नहीं करता है, बट फिजिकल स्टैंडर्ड एक स्टैंडर्ड होना ही चाहिए आपका। उसके बाद कुछ मैनेजर लेवल की 150 सेंटीमीटर यहाँ पे, 143 सेंटीमीटर फीमेल्स में, ये सब आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की मैं बात करूं तो जितने भी आपकी एग्जीक्यूटिव की रिक्रूटमेंट है सात सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। एस टी एस सी वालों के लिए दो सौ लगने वाला है, मेडिकल्स ऑफिसर्स और जितने भी I T I हैं, सॉरी आपने जितने भी डिप्लोमा स्टूडेंट हैं पाँच सौ रुपया लगेगा general O B C E W S को, और डेढ़ सौ रुपये लगेगा S T S C and P W D candidates का। अदरवाइज जितने भी I T I student हैं आपको तीन सौ रुपये लगेगा general O B C W S वालों के लिए, और सौ रुपये लगेगा S T S C P W Ds के लिए। ओके, मैंने फ़ी भी बता दी है कैसे अप्लाई करना है, इसकी ऑनलाइन फॉर्म विजिट करके आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे बाकी सेल का आपने अप्लाई किया है, नहीं अप्लाई किया है तो जो भी अभी रिक्रूटमेंट अभी बची हुई है आप जाकर आराम से अप्लाई कर दो। अभी आप आराम से अप्लाई कर भी सकते हैं भिलाई स्टील प्लांट वाला। ओके गाइस, और सिलेबस की वीडियो अगर चाहते हैं कमेंट करके बताओ किनको सिलेबस की वीडियो चाहिए, स्पेशल मैं सिलेबस की वीडियो से लेकर आऊँगा। देखिए इसकी ऑनलाइन फॉर्म 20 दिसंबर से स्टार्ट हो रही है और 10 जनवरी 2023 तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है। आप जो भी इंटरेस्टेड हैं 10 जनवरी 2023 तक फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, तो आराम से फिलअप करें और बेजोड़ तैयारी करें यार, बहुत अच्छी तैयारी करें। सेल भरमार भर भर्तियां पर भर्तियां निकाल रही है, तो इसका बेनिफिट्स उठाओ अगर आप आईटीआई डिप्लोमा पास आउट हैं। ओके गाइस, तो होपफुली वीडियो यूजफुल लगी हो, please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।